ये वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ top ten best bikes under three lakhs. नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ best bike under 3 lakhs. अगर आपका बजट 3 लाख का है और आप अपने लिए एक अच्छी bike देख रहे हो तो ये वीडियो स्पेशली मैंने आपके लिए बनाई है और ये वीडियो मैंने ऑन रोड प्राइस के हिसाब से बनाई है। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते एंड स्टार्ट करते अपना वीडियो। ये वीडियो में मैंने कोई भी तरीके की रैंकिंग्स नहीं रखी है, बट वीडियो को कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया है। और सबसे पहली कैटेगरी की bikes है क्रूज़र bikes. तो उसमें सबसे पहली bike है जावा पेराक। ये एक क्रूज़र bike है और इसमें अभी के लिए एक ही मॉडल है और एक ही कलर ऑप्शन है और इसका प्राइस रेंज है two lakhs and fifty six thousand से लेके two lakhs and sixty thousand के बीच में। सेम प्राइस रेंज में एक और bike आती है जावा बॉबर करके, उसमें भी आप लोगों को सेम इंजन मिल जाएगा, लुक भी ऑलमोस्ट सेम है बट कलर के ऑप्शंस आप लोगों को ज़्यादा मिलेंगे। इसमें 334 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 30.2 bhp का एंड 32.72 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है ये bike. इसके अंदर 6 गियर्स है और माइलेज आपको 28 से लेके 30 kmpl के बीच में आराम से मिल जाएगा। इंजन पावरफुल है और इंडिया में ये सेगमेंट में ओनली कुछ ही क्रूजर bikes है जिनके अंदर आप लोगों को लिक्विड कूल इंजन और पावर भी अच्छा मिल जाएगा। और वैसी ही एक bike है जावा पेराक। पेराक में ओनली सिंगल सीट का ऑप्शन अभी के लिए है और इसका वेट है 185 केजीज का और सेफ्टी के लिए आप लोगों को इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं, तो वो है रॉयल एनफील्ड मीटियोर 350। ये भी एक क्रूजर bike है और इसमें अभी के लिए टोटल 3 मॉडल्स है और टोटल 13 कलर ऑप्शंस है। मीटियोर 350 में 349 सीसी का air and oil cool engine है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.2 bhp का and 27 newton metre torque generate करती है ये bike. Bike के अंदर 5 गियर्स है, ये इंजन स्मूथ है बट क्या है कि सेम इंजन के साथ एक और bike आती है और वो है रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350। इसका भी प्राइस ऑलमोस्ट सेम ही है, तो अगर आपको अलग लुक चाहिए तो आप लोग उसके लिए भी जा सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा मीटियोर 350। ये bike माइलेज भी अच्छा डिलीवर करती है, लाइक 33 से लेके 36 kmpl के बीच में। इसका वेट है 191 केजीज का। सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा और प्राइस रेंज है two lakhs and forty seven thousand से लेके two lakhs and sixty five thousand के बीच में। हाई रेव्स पर इंजन में आपको वाइब्स मिलेंगे और क्रूजिंग स्पीड थोड़ी और बेटर होनी चाहिए थी bike की, बट फीचर्स अच्छे हैं और फ्यूल टैंक बड़ा है 15 लीटर्स का। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं, तो वो है होंडा हाईनेस CB 350। ये एक स्ट्रीट bike है और इसमें अभी के लिए टोटल 3 मॉडल्स है और 10 कलर ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। प्राइस रेंज भी सही है, लाइक two lakhs and forty eight thousand से लेके two lakhs and fifty five thousand के बीच में।
सेम प्राइस रेंज में एक और bike आती है जिसका नाम है C B three fifty R S और दोनों भी bikes में आपको सेम इंजन मिल जाएगा, लाइक 348.36 सीसी का एयर कूल इंजन जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.78 bhp का and 30 newton metre torque generate करती है ये bike. Bike के अंदर पांच गियर्स है। यस, ये इंजन थोड़ा बेटर पावर जनरेट करता है मीटियोर से और इसकी इंजन रिफाइनमेंट भी बेटर है और साथ में ये माइलेज ऑलमोस्ट सेम डिलीवर करती है, लाइक 33 से लेके 36 के एम पी एल के बीच में। सेफ्टी के लिए आप लोगों को इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा और सी बी थ्री फिफ्टी का वेट है 181 केजीज का। सब चीज़ ठीक है सिर्फ एक चीज़ को छोड़ के, और वो है इसकी पिलियन की सीट की स्पेस थोड़ी सी कम है, अगर थोड़ी और बेटर होती तो अच्छा होता। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं, तो वो है बजाज dominar 400। ये एक पावर क्रूजर bike है और इसमें अभी के लिए आपको एक ही मॉडल मिलेगा और दो कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। तीन लाख के बजट में सबसे पावरफुल इंजन आपको ओनली इसमें मिलेगा, वो भी अभी के लिए। लाइक इसमें 373.3 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है ऑलमोस्ट 40 bhp का and 35 newton metre torque generate करती है। Bike के अंदर छह गियर्स है। इंजन की परफॉर्मेंस अच्छी है खास करके मिड रेंज में, और माइलेज आपको 30 से लेके 33 के एम पी एल के बीच में मिल जाएगा। डोमिनार का वेट है 193 केजीज का और सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस भी मिल जाएंगे। प्लस टूरिंग करने के लिए ये bike काफ़ी अच्छी है और अच्छे फीचर्स भी देती है और स्पेशली ये bike टूरिंग रेडी भी आती है। हाँ, एक और चीज़ कि इसका प्राइस थोड़ा सा बड़ा है और न्यू प्राइस रेंज है two lakhs and seventy eight thousand से लेके two lakhs and eighty thousand के बीच में। बट इतना प्राइस पे करने के बाद भी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी और अच्छी होनी चाहिए थी और इंजन में वाइब्स है जो कि नहीं होने चाहिए थे। सो गाइस, अभी बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी का। तो क्रूजर bikes के बाद अभी बात करते हैं एडीवी bikes का। तो सबसे पहली bike है सुजुकी वी स्ट्रोम S x to fifty. ये एक एडीवी bike है और इसमें अभी के लिए एक ही मॉडल है और तीन कलर ऑप्शंस है और bike का ऑन रोड प्राइस रेंज है two lakhs and fifty eight thousand से लेके two lakhs and fifty thousand के बीच में। सिटिंग पोजीशन अच्छी है और सस्पेंशन सेटअप भी अच्छा है। साथ में अच्छे फीचर्स के साथ साथ आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी। Bike का वेट है 161 केजीज का और इसमें 249 सीसी का ऑयल कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 26.1 bhp का and 22.2 newton metre torque generate करती है। Bike के अंदर छह गियर्स है। ये इंजन स्मूथ है बट इसका एक छोटा सा प्रॉब्लम है कि गियर्स थोड़े से हार्ड शिफ्ट होते हैं। सेफ्टी के लिए आपको इनके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस मिल जाएगा एंड ब्रेकिंग भी अच्छी है बट स्विचेबल एबीएस का ऑप्शन अभी के लिए आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं, तो वो है येज़दी एडवेंचर। ये एक और एडीवी bike है और इसमें अभी के लिए आपको तीन मॉडल्स मिलेंगे और टोटल तीन कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे।
वैसे तो इसके सेम इंजन के साथ साथ और दो मॉडल्स हैं, एक है क्रूजर bike और दूसरी है स्क्रैम्बलर bike, बट अभी के लिए मैं आपको एडीवी bike रिकमेंड करूंगा। इनमें 334 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 29.89 bhp का एंड 29.84 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है। bike के अंदर 6 गियर्स है। ये इंजन की रिफाइनमेंट बहुत ही अच्छी है, इंजन स्मूथ है और फीचर्स आपको अच्छे मिल जाएंगे, बट दिखने में ये हिमालयन जैसी लगती है। और प्राइस रेंज है इसका two lakhs and fifty five thousand से लेके two lakhs and sixty five thousand के बीच में। सेफ्टी के लिए ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ साथ आपको इसके अंदर स्विचेबल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और bike का वेट है 198 केजीज का और माइलेज आपको 28 से लेके 30 के एम पी एल के बीच में मिल जाएगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं, तो वो है रॉयल एनफील्ड हिमालयन। ये एक एडीवी bike है और मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि इंडिया की फर्स्ट एडीवी bike, और इसमें अभी के लिए टोटल 6 मॉडल्स है और 8 कलर ऑप्शंस है। इसकी सीटिंग पोजीशन बहुत ही कंफर्टेबल है एंड ये bike एक परफेक्ट एडीवी bike है। हिमालयन में 411 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.3 bhp का and 32 newton metre torque generate करती है ये bike. bike के अंदर 5 गियर्स है, 5 गियर्स है, वही एक प्रॉब्लम है, अगर 6 गियर्स होते तो ये bike एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बन जाती। इंजन में टॉर्क बहुत ही अच्छा है और वेट है इसका 199 केजीज का। bike की प्राइस रेंज है two lakhs and sixty six thousand से लेके two lakhs and eighty three thousand के बीच में। कुछ अच्छे टूरिंग के फीचर्स आपको इनमें मिल जाएंगे और माइलेज है इसका 30 से लेके 33 के एम पी एल के बीच में। सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर dual channel ABS with switchable ABS का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट कैटेगरी का बात करते हैं, तो इनके अंदर आप लोगों को स्पोर्ट्स bike या फिर नेकेड स्पोर्ट्स bike मिल जाएगी। तो सबसे पहली bike है KTM RC 200। ये एक फुल्ली फेड स्पोर्ट्स bike है और इसमें अभी के लिए दो मॉडल्स है और टोटल तीन कलर ऑप्शंस आपको मिलेंगे। KTM ने सब bikes का प्राइस रिसेंटली बढ़ाया है और इसका प्राइस रेंज है two lakhs and fifty thousand से लेके two lakhs and eighty thousand के बीच में। यस, ये bike बहुत ही ज़्यादा ओवर प्राइस ही है, but still if you love power तो आपको ये bike पसंद आएगी। आर सी टू हंड्रेड में one ninety nine point five C C का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.6 bhp का एंड 19.2 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है। bike के अंदर 6 गियर्स है, इसके अंदर सारे प्रीमियम पार्ट्स और प्रीमियम फीचर्स आपको मिलेंगे और माइलेज है इसका 33 से लेके 36 के एम पी एल के बीच में। bike की सीटिंग पोजीशन बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है और सीट ऊपर है जिसके यूज टू होने के लिए आपको टाइम लगेगा। बट जैसा मैंने बोला कि ये एक प्रीमियम स्पोर्ट्स bike है और इसका वेट है 160 केजीज का। bike की हैंडलिंग मस्त है बट पिलियन की सीट बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं, तो वो है होंडा CB 300F।
ये एक स्ट्रीट फाइटर सुपर bike है और इसमें अभी के लिए आपको दो मॉडल्स मिल जाएंगे और टोटल तीन कलर ऑप्शंस। और न्यूज़ आया है कि कंपनी ने जस्ट रिसेंटली फिफ्टी थाउजेंड से इसका प्राइस कम किया है, वो भी एक्स शोरूम। तो ऑन रोड इसका प्राइस रेंज जाता है टू लाख से लेके two lakhs and twenty thousand के बीच में, जो कि आज के मार्केट में बेस्ट डील है। दिखने में इसका लुक अच्छा है और इंजन का परफॉर्मेंस भी अच्छा है। लाइक C B three hundred F में two ninety three point five two C C का ऑयल कूल इंजन है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है twenty four point one three B H P का and twenty five point six newton metre torque generate करती है। bike के अंदर छह गियर्स है। यस, इसके इंजन का पावर कम है बट उसी के वजह से इसका माइलेज काफ़ी अच्छा है, लाइक थर्टी थ्री से लेके थर्टी सिक्स के एम पी एल के बीच में, और टॉप स्पीड बहुत ही अच्छी है इसकी। C B three hundred F की शार्प स्टाइलिंग अट्रैक्शन क्रिएट करती है और इसमें अच्छे फीचर्स भी आपको मिलेंगे। C B three hundred F का वेट है वन फिफ्टी थ्री के जीज का और सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल ए बी एस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। कुछ न्यू या फिर कुछ बोल्ड आपको चाहिए तो ये bike काफ़ी अच्छी है। तो चलिए अभी फाइनली बात करते हैं लास्ट bike का, तो वो है K T M two fifty Duke. ये एक नेकेड स्पोर्ट्स bike है और इसमें अभी के लिए एक ही मॉडल है और टोटल दो कलर ऑप्शंस है। इसमें सबसे पावरफुल 250 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 29.6 bhp का and 24 newton metre torque generate करती है ये bike. इसके अंदर छह गियर्स है, ड्यूक का वेट है 170 केजीज का और सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर dual channel ABS with switchable ABS मिल जाएंगे। बट क्या है कि KTM ने जस्ट रिसेंटली सब bikes का प्राइस बढ़ाया है और ड्यूक का प्राइस भी बढ़ा है, लाइक थ्री लाख से लेके थ्री लाख एंड फाइव थाउजेंड के बीच में। आई थिंक सो जल्दी ही ड्यूक सीरीज का अपडेटेड मॉडल भी आने वाला है, इसलिए इसका माइलेज है 28 से लेके 30 के एम पी एल के बीच में। एक्सेलरेशन बहुत ही क्विक है बट प्राइस थोड़ा सा ओवर प्राइस ही हो गया है मेरे हिसाब से। आप लोग क्या सोचते हो ये मुझे नीचे comment करके बताना। So guys that's it from my side. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट रहेगा किसी भी bike से रिगार्डिंग तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो। Thank you so much guys for watching. Bye bye, good luck and congratulation for your new bike.